नमस्कार आपका स्वाकाते राजमामा टीवी पे मैं पूर्णम आपके साथ प्रधान मतीद नरेन मोदी ने बुद्वा शाम नई दिल्ली में रीडवलप किये एक इंटरनाशनल एक्जिबीचन कम कन्वेंशन सेंटर का इनाउग्रेशन किया इसका नाम भारत मंड़पम रखा गया है सिक्का और डाक टिकेट भी जारी किया इससे पहले सब उन्होंने हवन और पूजा की थी कन्वेंशन सेंटर का इडवलप्मेंट 2700 करोड रुपे की लागत से किया गया है इस कन्वेंशन सेंटर में 9 और 10 सितंबर को अठारवी G20 बैठक होगी सरकारी एजेंसी इंडिया ट्रेट प्रोमोशन और्गनाईजेशन याने आई टी पी ओ का ये कॉंप्लेक्स 123 एकड में फिला है IECC दुनिया के लीडिंग एक्जिबिशन और कर्वेंशन सेंटर में से एक है ये कॉंप्लेक्स देश का सबसे बड़ा माई सेंटर है इस दुरान पी ये मोदी ने कहा दुनिया सबसे बड़ा सोलर विंड पार्क सबसे उचा रेल प्रिश दुनिया की सबसे लंबी टरनल दुनिया की सबसे उची मोटर बेल रोड दुनिया का सबसे बड़ा कर्केट स्टेडियम दुनिया की सबसे उची प्रतीमा एशिया का दुसरा सबसे बड़ा रेल रोड प्रिश भारत में है उन्होंने कहा जल्दी दिल्ली में दुनिया का सबसे बड़ा म्यूजम भी बनने चा रहा है पिम मोदी ने कहा कि तिससे टर्म में दुनिया की पहली तीन एकोनॉमिस में एक नाम भारत का होगा ये मोदी की गारंटी है उन्होंने कहा कि 2024 के बाद इसे टर्म में देश की विकास चात्रा तेरी से बढ़ेगी देशवासी अपने सपने अपनी आँखों के सामने पूरे होते देखेंगे इसी के साथ बने रहे राजनामा टीवी के साथ धन्यवाद